चलिए गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हमने ओशनोग्राफी का लास्ट लेक्चर रिकॉर्ड करना है। लेक्चर ऑलरेडी पहले भी रिकॉर्ड हो गया था, लेकिन आ, शायद जो है IT team से ठीक जगह सेव नहीं हुआ तो लेक्चर खराब हो गया। मेरे को भी दो दिन के बाद पता चला है, तो आज री रिकॉर्ड कर दिया इस लेक्चर को। तो अच्छा, इसमें भी क्या है कि आज जो हमारा लास्ट टॉपिक है, इसमें हमने लास्ट लेक्चर में चार टॉपिक को कवर करना है। टॉपिक कौन कौन से हैं कि जैसे आप मेरे सामने देख सकते हैं कि एक टॉपिक हमारा Waves है जो लिखा गया है आपके सिलेबस में, Tides है, इन दो टॉपिक को कवर करेंगे। इसके साथ दो अप्लाइड टॉपिक हैं जो कि लिखे नहीं गए, लेकिन मेरे को लगा कि इंपॉर्टेंट है क्योंकि धीरे धीरे यूपीएससी भी अपने लेवल को उठा रहा है ज्योग्राफी को लेके, तो एचएस भी थोड़ा फॉलो कर रहा है कि जनरली वो एरियाज भी आ रहे हैं जो अभी तक लिखे नहीं गए हैं। तो कॉन्सेप्चुअली मेरे को लगा कि पाँच नंबर के लिए शायद ये एरियाज इंपॉर्टेंट है। तो ये दो टॉपिक हैं। एक तो Gyre का टॉपिक है, जब आपने सविंद्र सिंह में ओशन करंट्स पढ़ेंगे तो आपने शब्द को पढ़ा होगा Gyre, तो इसका एक टॉपिक है। ऑलराइट, इसी के साथ साथ एक टॉपिक और कवर करवाना है मेरे को, sea level changes. Sea level changes इसलिए जरूरी है कि ये दो जगह पे टॉपिक ओवरलैप ओवरलैप करता है। एक तो ये ओशन जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग है और ओशन लेवल का राइज, Sea level Changes की सी के लेवल का उठना या घटना, ये वाला एक टॉपिक है। ये क्योंकि क्लाइमेट चेंज से ड्रिवन है इसलिए इसको कवर करवा रहे हैं। साथ में आज का एक हमारा टॉपिक है जियोमॉर्फोलॉजी में, जो कि आपके सिलेबस में मेंशन भी है, आइसोस्टेसी। तो यहाँ पे भी ये लिंक होता है, तो इसका वहाँ पर भी लिंकिंग है, वहाँ और ज्यादा समझ आ जाएगा आपको। तो ये दो टॉपिक हैं जो मेरे को लगा था कि पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से over a period of time अब इंपॉर्टेंट हो गए हैं, तो ये भी हमने आज के लेक्चर के अंदर इनकॉर्पोरेट करे हुए हैं। ऑलराइट जी, जस्ट सेकेंड। तो चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले ओशन Waves को हम लोग पढ़ेंगे। अब ओशन Waves में आप समझिए कि ओशन के अंदर वेव एज अ फिनोमिना की क्यों वेव उठती है, क्या क्या अलग अलग फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से Waves होती है और टेक्निकल ग्राउंड में वेव को कैसे परिभाषित करते हैं, उस टॉपिक को इस टॉपिक को इस दृष्टिकोण से पढ़ेंगे। जनरली पाँच नंबर के लायक ही पढ़ेंगे इसको, ठीक है, क्योंकि बीस नंबर का सवाल इसमें बनना पॉसिबल नहीं है। एक टॉपिक और कवर करना है हमने Tides का। Tides को अभी तक वैसे टाइड के ऊपर क्वेश्चन नहीं आया है। हमने लास्ट चैप्टर में Tides में ओशनोग्राफी के अंदर लास्ट लेक्चर में ओशनोग्राफी में मैंने बताया था कि टाइड से हम लोग एनर्जी बना भी रहे हैं, हिंदुस्तान में भी, वर्ल्ड लेवल पे भी। तो टाइड के सिग्निफिकेंस तो आपको पता ही है कि फिशिंग है या Tides की सिग्निफिकेंस हमें पता है कि इससे एनर्जी रीप की जा सकती है। टाइड के पीछे कुछ थ्योरीज है, यूपीएससी ने तो एक्सप्लिसिटली मेंशन किया है कि थ्योरीज ऑफ Tides. यहाँ पे आज तक टाइड की थ्योरी से सवाल नहीं आया, लेकिन फिर भी मैंने आपको नोट्स में Tides की थ्योरीज दी है कि अगर ये लेवल बढ़ाएँगे तो 20 नंबर का टाइड की थ्योरी पे क्वेश्चन आ सकता है। जैसे कोरल्स पे आ चुका है, हम लोग करवाते भी हैं, करवाए भी है क्लास में, तो ऐसे ही टाइड को हम फ्यूचर के लिए भी प्रिपेयर करेंगे कि लेट सपोज इसी साल आ जाए तो ठीक है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। ऑप्शनल के अंदर एक चीज और मैं बता रहा हूँ, ऑप्शनल के अंदर अब धीरे धीरे रिपीटिशन का ट्रेंड नहीं है, क्योंकि रिपीटिशन कब होती है, जब सिलेबस को छह सात आठ साल हो जाते हैं तो उनके पास अगर सवाल खत्म हो जाते हैं फिर रिपीट होते हैं।
अभी ये सिलेबस को एक्सप्लोर कर रहे हैं। शुरू में सिलेबस से बड़ा सीधा सवाल आता था कि आइसोस्टेसी क्या होता है, साइकिल ऑफ इरोजन, ये तो टॉपिक इनके फिक्स आएंगे, इनमें से आते हैं, लेकिन ओशनोग्राफी से उन एरिया से जो सिलेबस में डायरेक्टली मेंशन्ड है उनसे ये क्वेश्चन फ्रेम कर चुके हैं। अब ये जो नए सेट ऑफ क्वेश्चन बनाएंगे वो उन क्वेश्चन से बनाएंगे, जैसे Tides से अभी तक क्वेश्चन नहीं आया, इंपॉर्टेंट है। टाइड की थ्योरी से नहीं आया, इंपॉर्टेंट है। वेव से क्वेश्चन नहीं आया, इंपॉर्टेंट है। तो अब ये एरिया ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मींस जिससे सवाल आ गया, चलो वो तो हमने पढ़ना ही है और वो कन्वेंशनल टॉपिक है। ये अब अनकन्वेंशनल टॉपिक है जिस पे हम हाथ डालेंगे। फिर कल से हम लोगों ने जियोमॉर्फोलॉजी को स्टार्ट कर देना है, ठीक है। तो जियोमॉर्फोलॉजी में भी पहले अनकन्वेंशनल टॉपिक, जैसे सॉइल के ऊपर अभी तक नहीं पूछा, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं पूछा इन्होंने, सॉइल में मार्बट क्लासिफिकेशन, यूएस क्लासिफिकेशन नहीं पूछा, नोट्स में भी नहीं मिलता, किसी किताब में लिखा हुआ नहीं मिलता। पहले मैं उसी को करवाऊंगा कि जो नहीं पूछा गया, जो नहीं पूछा गया उसको करेंगे। रॉक्स है उसको कवर कर लेंगे, तो उन एरियाज को पहले कवर करेंगे, फिर आपके जो कन्वेंशनल एरियाज है जिनसे अनुमान सवाल पूछते हैं फिर उसके ऊपर चले जाएंगे अपन लोग, ठीक है। चलो जी, Tides को फटाफट देखते हैं। टाइड देखो, सिंपल एक प्रोसेस है कि टाइड के अंदर एक टाइप की ट्रेवल ऑफ एनर्जी है। टाइड में क्या है कि आपने कॉन्सेप्चुअल लेवल में क्या देखा है, it is nothing but the travel of energy. आपको जीएस के लेक्चर में भी मैंने बताया, ट्रेवल ऑफ एनर्जी का मतलब है कि there is no actual movement of water. If there is no actual movement of water और आप गोवा जाते हो, आपको बीचेस में पानी आता क्यों दिखता है, तो हमें समझना पड़ेगा टाइड एज अ एनर्जी जब कन्वर्ट होती है और ये सर्फ में कन्वर्ट होती है। दो शब्द हैं, सॉरी not Tide, wave, दो शब्द हैं, एक है वेव, एक शब्द है सर्फ। इन दोनों के मतलब को समझिए। वेव एनर्जी है, ये एनर्जी वाटर में ट्रेवल होती है, जैसे रिपल्स है कि आपने पानी में एक पत्थर डाला और आपको रिपल्स बने हुए दिखे, वो रिपल वाटर की मूवमेंट नहीं है। अगर आप उस पर एक बोट रख दो, बोट देखो कहीं नहीं जाएगी। आप कागज की जो बोट रखते हो वो बोट क्या होता है, जब तक अगर आप पत्थर मारो और रिपल्स पे बोट होगी तो बोट ना एक ही जगह पे ऊपर नीचे होती है, कभी एक्सपेरिमेंट करके देखना। लेकिन अगर आप अपने हाथों से पानी को धकेलोगे तो आपने करंट्स प्रोड्यूस किए। अब there is a movement of water, since there is a movement of water, अब boat will travel. Otherwise, if you will drop a stone and ripple will be created, and if you will put a boat inside, uh, in the water, so boat will travel like this, up and down, up and down, to and fro motion will be there. Clear? तो इस तरह से it is a travel of energy. तो ये एनर्जी ट्रेवल क्यों कर रही है? वेव को पहले सिंपल फंडा। अब वेव में कुछ टेक्निकल वर्ड हैं, एक है जी वेवलेंथ। वेवलेंथ आपको पता है, फिजिक्स में भी पढ़ चुके हैं दसवीं क्लास तक कि दो क्रस्ट या दो ट्रफ, क्रस्ट कौन सा है अपलैंडेड पार्ट, ट्रफ कौन सा है सिंकलाइन वाला पार्ट, ठीक। तो इस पार्ट के दो एरियाज को, चाहे दो क्रस्ट को आ, के बीच का डिस्टेंस नाप लो या दो ट्रफ के बीच का डिस्टेंस नाप लो, इस डिस्टेंस को बोला जाता है वेवलेंथ। अब इसी को वेवलेंथ, एक होता है एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड का मतलब होता है कि इसकी समुद्री तल से वेव की ऊंचाई कितनी है।
ठीक, ये हो गया एम्पलीट्यूड। अब इसी को हम रिलेट करेंगे सुनामी वगैरह के साथ भी। अब इस वेव के चलने के पीछे प्राइमरली जो रीजन होता है वो होता है विंड का चलना। तो this transfer of energy, this, uh, this propagation of energy is because of the ongoing winds. Wind अपने साथ फ्रिक्शनल ड्रैग के द्वारा पानी को साथ ले जाती है। ऐसा माना जाता है ten, only ten percent of the energy of wind has is being transfer to the water. कि अगर विंड 100 की रफ्तार से चलेगी तो वेव 10 की रफ्तार से चलेगी, क्योंकि पानी has a, uh, has a weight, moreover पानी को पानी के ऊपर चलना है तो उसको एक फ्रिक्शन भी फेस होगा जो कि शायद एयर को ना हो। तो एयर रफ्तार से चल सकती है, पानी शायद उतनी रफ्तार से नहीं चलेगा। तो मीन्स अब एक एग्जाम्पल देखो, हिंदुस्तान में अगर हमारे ईस्टर्न पार्ट में साइक्लोन्स आते हैं तो साइक्लोन्स का हमने क्या समझा था कि these are high velocity winds. Cyclone जब हाई वेलोसिटी चलेंगे तो अपने साथ पानी को भी तो ले जाएँगे, फ्रिक्शनल ड्रैग होगा। तो मींस जो मैं आपको बोलता था एक वर्ड, कोस्टल इनंडेशन होगी अगर कोस्टल लेवल पे वाटर की एनक्रोचमेंट होगी। अगर ये एनक्रोचमेंट क्यों हुई, ये पानी कहाँ से आया? Coastal inundation of saline water, कि नमकीन पानी जो समुद्र का था वो बीचेस पे आ गया, क्योंकि हाई वेलोसिटी विंड ने अपने साथ पानी को पकड़ के इनलैंड तक लेके चले गए। तो coastal inundation of saline water. Moreover, since, uh, after the, uh, after the landfall of the cyclone, uh, rainfall will precipitate over the coastal areas. बहुत इनलैंड नहीं जाते, कोस्टल एरियाज में बारिश भी ज्यादा है। तो coastal inundation will be happen because of the two factors. Firstly, because of the incoming high amplitude waves in response to the high velocity wind. Secondly, because of the coastal precipitation which has been brought up by tropical cyclone or the condensation of the moisture. तो दो कारणों से बारिश अधिक ज्यादा अधिक होती है। क्लियर? तो इस तरह से वेव को हम लोग समझेंगे। अब इन वेव के चलने के पीछे तीन कारण हैं। एक कारण है, जैसे हम लोग सिंपल देखते हैं, ये देखिए, अब वेव में आप क्या करेंगे, इसको बोला जाता है it is a wave train. Wave train का मतलब क्या है कि it is a basically energy, water is move, air is moving and it is dragging water with itself. जब ओपन सी में आप कभी, अ, जो है अगर, अ, कभी आप शिप में बैठे हैं या अभी आप काफ़ी, अ, समुंदर के अंदर बोट के द्वारा भी गए हैं, तो जो ओपन सी है उसमें पानी बोट को खड़ा कर दो, बोट क्या होगी, कभी आप कोई, अ, वीडियो को देखोगे, कोई मूवी में देखोगे तो बोट इस तरह से हिलती है, वो कहीं नहीं जाती, एक ही जगह हिलती रहती है। मीन्स क्यों? क्योंकि वाटर ने, अ, एयर ने वाटर में डिस्टर्बेंस पैदा कर दी, उस डिस्टर्बेंस की वजह से वेव इस तरह से एनर्जी मूव हो रही है लेकिन पानी कहीं नहीं जाता, तो आपकी बोट भी ऊपर नीचे हिलती रहेगी। जैसे ही ये एनर्जी ट्रेवल होती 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 पूरे ओशन में स्प्रेड हो रही है और बीचेस तक जब चली जाएगी, जब ये कोस्टल एरियाज तक चली जाएगी, तो उस टाइम पे आपको पता है को-, ओशन का शेल्फ आपने पढ़ा है, बॉटम टोपोग्राफी पढ़ी हुई है, तो बॉटम टोपोग्राफी के आपके अकॉर्डिंग आपको पता है कि ओशन का फ्लोर कुछ इस तरह से दिखता है। क्योंकि ओशन का फ्लोर कुछ इस तरह से दिखता है, जब ये एनर्जी ओपन सी में थी तो ये इस प्रकार से थी। ये एनर्जी जब कोस्ट को हिट करती है तो ये देखिए सर्फ बन जाती है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था कि अगर छोटे बच्चे जब ना असेंबली से वापस जाते हैं नर्सरी फर्स्ट क्लास के बच्चे, तो इनको क्या होता है कि जैसे आगे वाला बच्चा एकदम से रुक गया तो the the children who are behind they keep on walking, since they keep on walking they topple against each other, और वो एक दूसरे के ऊपर ना लड़खड़ा के एक के ऊपर एक के ऊपर पाइल अप होना शुरू हो जाते हैं। तो this is happen in the case of wave. These waves when they hit against the continental shelf they get they convert into surf, और यहीं से एक वाटर स्पोर्ट्स आया है सर्फिंग। सर्फिंग में क्या ध्यान रखते हैं ये लोग कि सर्फ में ये वेव के टूटने का इंतजार करते हैं। देखो हर वेव का एम्पलीट्यूड अलग है, कोई वेव वहां पे टूटेगी, कोई यहाँ के टूटेगी, क्योंकि एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करेगा वेव कहाँ पे टूटेगी। तो कभी सर्फ वहां पे बनेगा, कभी सर्फ यहाँ पे बनेगा। तो सर्फिंग में ये यही आइडेंटिफाई करते हैं वेव को दूर से देखे कि कौन सी वेव कहाँ टूटने की क्षमता रखती है, क्योंकि वेव दिख तो रही है आती हुई, तो ये उसकी एम्पलीट्यूड को दूर से ही आइडेंटिफाई करके देख सकते हैं कि कहाँ पे टूटने की क्षमता रखती है। तो उसी के अकॉर्डिंग ही सर्फिंग होती है। ठीक, तो सर्फिंग स्पोर्ट्स सर्फ से ही आया है। वेव जब टूट जाती है तो टॉपल करके आप जब बीचेस पे खड़े हैं आपके फीट तक जो आता है वो सर्फ आता है। क्लियर? तो इस हिसाब से सर्फिंग होती है। तो ये आप देखेंगे अगर वाटर का एक मोशन उन्होंने बना रखा है तो ये जो मोशन है it is depicting कि water is rotating at his own place. तो वाटर क्या है, अपनी जगह पे ऐसे सर्कुलर घूम रहा है और एनर्जी एक दूसरे को दे रहा है। तो इसी तरह से जो वेव ऐसे ऐसे बिल्ड हो रही होती है, this is the circular motion of water in which energy is being transfer from one particle to another particle. ठीक, ये कॉन्सेप्ट है वेव का टेक्निकल लेवल पे। पांच नंबर का सवाल आ सकता है, हमने वेव की फॉर्मेशन को बताना है, टेक्निकल एस्पेक्ट में आपके नोट्स में दिया हुआ है। हमने बताना है कि वेव कैसे सर्फ में कन्वर्ट होती है। देखिए अब इस जीआईएफ को देखिए, ये ऐसे वेव, ये जो वेव सर्फ में टूटती है आप तक ये सर्फ पहुंचता है। क्लियर है? देखिए अब ये वेव के तीन कारण हैं। एक तो मैंने बताया कि जो एक शब्द है इसमें फेच, फेच का मतलब है कितने बड़े एरिया में एयर चली। देखो जितना ओपन सी होगा उतनी ज्यादा एयर अनअबेटेड चलेगी, उतनी ज्यादा विंड अनअबेटेड चलेगी। जितनी ज्यादा विंड अनअबेटेड चलेगी उतनी पॉसिबिलिटी है कि वेव के एम्पलीट्यूड इंक्रीज होगा, क्योंकि उतनी ज्यादा एनर्जी अनअबेटेड फॉर्मेट में ट्रांसफर हो जाएगी। तो मींस कि वेव जो है अनअबेटेड फॉर्मेट में एनर्जी को, एयर अनअबेटेड फॉर्मेट में एनर्जी को ट्रांसफर करेगी और उसी की वजह से ये सारा जो है Waves क्रिएट होंगी। ऑलराइट, तो एयर एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आप अर्थ की इमेज को देखोगे तो आपको पता है maximum of the land mass is situated in the northern hemisphere, while in the southern hemisphere we could see there is a predominance of oceans. Since there is a predominance of oceans, we have read in our Climatology that the winds has been named as the westerlies in the middle latitude has been named as कि roaring 40s, furious 50s and shrieking 60s. These names has been given uh, on the basis of their velocity. With the increase in latitude, we could see there is a marginal increase in the velocity. Since there is a significant increase in the velocity, these high velocity westerlies will cause the uh, will cause the formation of high amplitude waves. और यहाँ से Waves बहुत हाई एम्पलीट्यूड हो जाती है और ओशंस में भी, चाहे पैसिफिक है, इंडियन है, अटलांटिक है, वहाँ पर भी वेव का फिनोमिना देखने को मिलता है। तो इस तरह से जो वेव बनती है इनको बोला जाता है विंड Waves. जनरली जो आप बीचेस में खड़े होकर Waves को ऑब्जर्व करते हो, all these are the wind waves. दूसरा है विंड सर्जेस। सर्जेस का मतलब होता है जब एबनॉर्मली हाई Waves आ रही हैं। These could be under the impact of storm, कि जब कहते हैं तूफान आ रहा है, बहुत तेज जो है विंड का मोशन है। जैसे जब मैंने आपको थंडरस्टॉर्म बनाया पढ़ाया था तो उस टाइम पे मैंने वाटर स्पाउट भी बताया था। वाटर स्पाउट मीन्स क्या है कि बहुत हाई वेलोसिटी से विंड अगर पानी के ऊपर चलेगी तो वहाँ पर भी एक थंडरस्टॉर्म टाइप का, एक टॉर्नेडो टाइप का फीचर क्रिएट हो जाता है जिसको वाटर स्पाउट बोलते हैं। तो इस तरह से या ट्रॉपिकल साइक्लोन के क्रिएट होने से विंड सर्जेस होते हैं जिसकी वजह से कोस्टल इनंडेशन होती है। तो आपने कोई भी चीज समझानी है विद एग्जाम्पल समझानी है और इंडिया के एग्जाम्पल जरूर कोट करो। If they have asked in five number what are waves, put the examples of India की जो है हमें सिंपल वेव तो हर कोस्ट में देखने को मिलती है। In the eastern coast of India we could observe wind surges भी होती है जिससे कोस्टल इनंडेशन होती है, and these wind surges are because of the tropical cyclones in Indian in Bay of Bengal, and sometimes these tropical cyclones are observed on the coast of Gujarat and Maharashtra, like, like happened in, uh, in the previous year, और वहाँ पे विंड सर्जेस काम आते हैं। ठीक, तीसरा आप एग्जांपल दोगे भाई ये Waves और ऊँची हो जाती है और इनको जियोमॉर्फोलॉजी के जीएस में हमने पढ़ा ना सुनामी बोलते हैं। सुनामी क्यों है कि ये बहुत हाई एम्पलीट्यूड, अभी आप देखोगे ना जापान में, सॉरी इंडोनेशिया के अंदर जो सुनामी आया है, जो अर्थक्वेक ट्रिगर हुआ है उससे सुनामी आया है, वो इसीलिए जो वॉल्केनिक इरप्शन हुई है उससे जो सुनामी आया है वो इसी प्रकार से कि high amplitude waves could occur inside the uh, high amplitude waves could occur because of volcanic eruption inside the uh, oceans और because of the earthquake beneath the ocean floor. तो दो कारण और, जैसे कई बार जापान के अंदर भी सुनामीज आ जाते हैं क्योंकि अर्थक्वेक, आपको पता है कि जापान उस लोकेशन पे है जहाँ पे अर्थक्वेक आते हैं, जापान वहाँ पे है जहाँ पे वॉल्केनोज भी आते हैं। तो इंडोनेशिया, फिलीपींस, जापान, ये जो सारे रीजन है जिसको हम बोलते हैं आर्कीपेलागो, यहाँ पे these are prone to tsunamis क्योंकि लगातार अर्थक्वेक और वॉल्केनोज आते रहते हैं। ऑलराइट, तो ये जो है सुनामी जो इंड्यूस करता है Waves को, उसको बोला जाता है Waves ऑफ साइज्मिक ओरिजिन। इसको आप समझिए, क्लियर। तो तीन टाइप से, अब इसमें कभी आपको क्वेश्चन आ गया और एग्जांपल लिखने, आप बोलोगे जैसे हिंदुस्तान में 2004 में सुनामी की वजह से कोस्टल एरियाज में डिवास्टेशन हुई, इंडिया का जो सदर्न मोस्ट पॉइंट था इंदिरा पॉइंट जो कि पार्ट ऑफ निकोबार आइलैंड था, वो सबमर्ज भी हो गया है।
ऑलरेडी ऐसे बहुत सारे रॉज आइलैंड एक था, वो सबमर्ज हो गए, बहुत सारे आइलैंड्स थे जो सुनामी की वजह से सबमर्ज हो चुके थे। ठीक, because of the high amplitude waves which has been triggered by underground earthquake in 2004। तो इस तरह से हम Waves को तीन पार्ट में मानते हैं। ये आप इस एग्जाम्पल देखेंगे ये सुनामी का कि सुनामी ओपन सी में ये पानी एक मीटर का दिख रहा होगा ओपन सी में। क्यों? ओपन सी की गहराई आपको पता है चार किलोमीटर है। ओशन बॉटमोग्राफी पढ़ लिया आपने, चार किलोमीटर की। लेकिन जब कोस्ट में आते हैं तो कोस्ट में तो गहराई है ही नहीं। तो वहां पे जो मैंने टॉपलिंग इफेक्ट बताया था, टॉपलिंग इफेक्ट की वजह से जो एक मीटर दो मीटर की वेव लेंथ दिख रही है, दो मीटर की जो एम्पलीट्यूड दिख रहा है, वो बाद में जब टूटना शुरू होगा तो वो इतनी एम्पलीट्यूड को गेन कर लेगा कि दस दस बारह बारह पंद्रह मीटर की Waves आपको देखने को मिलती है। जैसे इस एग्जाम्पल में देखेंगे, see this is a scene from Japan. अगर आप एक मूवी है 2000, इंग्लिश मूवी है 2000, उसमें देखोगे किस तरह से जो है सुनामीज आना शुरू हो जाती है। अगर ग्लोबल वार्मिंग होगी तो क्योंकि वाटर लेवल इंक्रीज हो जाएगा, और मैंने आपको बताया वाटर लेवल इंक्रीज हो जाएगा, ओशन में वाटर ज़्यादा चला जाएगा, तो इस तरह के सुनामीज प्रिवेलेंट हो जाएंगे, कोस्टल इनंडेशन प्रिवेलेंट हो जाएगी। तो आप देखेंगे कि एक 20, 25, 30 मीटर ऊंची पानी की दीवार बन गई है। तो अगर इतनी ऊंची दीवार, इतनी ऊंचाई से अगर पानी गिरेगा तो कई किलोमीटर अंदर तक चला जाएगा और इस तरह से डिवास्टेशन करेगा। क्लियर? तो Waves हमारा क्लियर है। नेक्स्ट जो टॉपिक आज हमने पिक करना है ये है जायरे। जायरे टॉपिक जो है आपका ओशन करंट से रिलेट होता है। आपने ओशन करंट्स पढ़े हैं, जैसे पैसिफिक ओशन सेंट्रिक ये डायग्राम है। ये जायरेज जो है टोटल वर्ल्ड में पांच सब ट्रॉपिकल जायरे बनेंगे। सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल मीन्स थोड़े ट्रॉपिक्स में, थोड़े सब ट्रॉपिकल में। तो इस तरह के, जैसे पैसिफिक ओशन के नॉर्थ में, पैसिफिक ओशन के साउथ में, अटलांटिक ओशन के नॉर्थ में, अटलांटिक ओशन के साउथ में जो दिख रहा है। इंडियन ओशन में नॉर्थ में, क्योंकि इंडियन ओशन बहुत बड़ा नहीं है, एनक्रोचमेंट है लैंड की, तो इंडियन ओशन प्रीडोमिनेंटली साउथ में ही एग्जिस्ट करता है। तो पांच सब ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल जायरे बनते हैं दुनिया में। ये जो जायरे हैं, ये जायरे कुछ नहीं है, इन जायरे के आसपास there is a flow of ocean currents. जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ये पैसिफिक का एग्जाम्पल लेते हैं, it is a you know it is a Oyashio current, है ना, किरियोशियो करंट। तो ये सारे जो करंट्स हैं ये बनाते हैं north equatorial current, north Pacific current, ठीक, नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट, इनके चारों ओर ये जो एक जायरे बनेगा। ये जो जायरे बनता है इसमें सेंटर वाले पार्ट में वाटर की में कोई हलचल नहीं होती, generally there is a stationary water inside the gyre. तो इस सिस्टम को जहां वाटर बीच में ऑलमोस्ट स्टेशनरी है, चारों ओर उसके करंट चल रहे हैं, इस फॉर्मेशन को जायरे बोलते हैं। इस जायरे से इन फ्यूचर क्या हुआ, क्योंकि हम लगातार ओशन में पोल्यूशन फेंके चले जा रहे हैं from the industrial and the from the urban waste, सब कुछ ओशंस में जा रहा है, तो ocean has been now a garbage patch. जैसे मैंने बोला था, these are just the medium of garbage disposition. तो यहाँ पे हम इतना डिस्पर्सल ऑफ गार्बेज है जिससे over a period of time, क्योंकि जायरेज के अंदर बहुत ज़्यादा पानी नहीं चलता और यहाँ एक्यूमुलेशन, कोई भी प्लास्टिक वेस्ट, कोई भी गार्बेज वेस्ट, वो सब कुछ इन्हीं जायरेज के अंदर एकोमोडेट हो रहा है।
तो ये इसलिए पढ़ा रहे हैं कि अगर आपका गार्बेज पैच आ जाए, ओशन पॉल्यूशन आ जाए, तो आप टेक्निकल वर्ड यूज कर पाओ। तो gyre is a technical word. Gyre means कि जिसके आसपास ऐसा वाटर बॉडी क्रिएट हो जाता है ओशियंस के अंदर, जिसके आसपास तो ओशन करंट चलते हैं लेकिन बीच में कोई सर्कुलेशन ऑफ वाटर नहीं होता, वहां पे लगातार चीजें डिपॉजिट होती हैं। और ऐसे ही गार्बेज पैच आपके नोट्स में है, टेक्सास के साइज का गार्बेज पैच हमें पैसिफिक में मिला, बे ऑफ बंगाल में अब मिलने लग गया, जहाँ पे इंडिया, बांग्लादेश और साउथ ईस्ट एशिया ने जो इतना भी कचरा फेंका था ओशन के अंदर, वो अब एक्यूमुलेट हो रहा है बे ऑफ बंगाल में, क्योंकि वहां पर भी सर्कुलेशन सिस्टम है। तो gyres are the circulation system जिसके चार पार्ट होते हैं जायरे के। देखो ये जायरे जहां पर भी बनेगा, let let suppose north India, north Atlantic Ocean का जायरे, तो एक नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट बनेगा, यहाँ पे आपका गल्फ स्ट्रीम चल रही होगी, इसके ऊपर नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट चल रहा होगा और यहाँ पे कैनरी करंट चल रही होगी। तो इनके बीच का जो वाटर बॉडी है this is Gyre, जहाँ एक्यूमुलेशन ऑफ जितना भी ओशन वेस्ट है। तो इन जायरीज के अलग अलग नाम रखे गए हैं। देखिए ये जायरे के अगर आप देखोगे तो कहाँ पे बनते, तकरीबन थर्टी डिग्री लैटिट्यूड के आसपास में बनते, सब ट्रॉपिकल लैटिट्यूड है। इक्वेटोरियल करंट होता है, एक साइड इनके जायरे को देखो, अब नाम कैसे रखे गए, this is, इसको देखो इक्वेटोरियल करंट। अब इसका ये वाला वेस्ट पार्ट है, west boundary current. West boundary current यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे वेस्ट बाउंड्री करंट का नाम है आपका गल्फ स्ट्रीम। ये east boundary current EBC, WBC west boundary current, ये आपका नॉर्थ करंट है इसका, नदर्न करंट। तो इस तरह से इसके नाम रखे गए। ये सारे ओशंस में इसी टाइप के, बस करंट्स के नाम चेंज होते रहेंगे as per the ocean, otherwise generalise नहीं है ये। North Pacific, east boundary current, west boundary current, equatorial current और ऊपर वाला करंट ड्रिफ्ट जिसको होते हैं, चाहे नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट है, ठीक। तो ऐसे नॉमेनक्लेचर हमने रखा है। इन जायरिस के कुछ नाम है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके नोट्स में नहीं है, इनको आप अपने हाथ से उतार दीजिए। ये नाम कहीं से, क्योंकि एक ऑप्शनल की मैंने किताब पढ़ी थी, वहां पे ये नाम है। जनरली ये बहुत कॉमनली यूज नाम नहीं है। अगर जायरे आता है आप इन नामों को यूज करते हैं तो थोड़े से मार्क ज्यादा मिलेंगे। इंडियन ओशन के जायरे का नाम है माजिद Gyre. एक मडाइवल टाइम्स के बहुत फेमस ट्रेवलर रहे थे और इनके नाम पे ये माजिद Gyre रखा गया। ऐसी नॉर्थ अटलांटिक ओशन के Gyre का नाम है Columbus gyre. South Atlantic Ocean के Gyre का नाम है नेविगेटर Gyre. ऐसे ही आपके पैसिफिक ओशन के, नॉर्थ पैसिफिक ओशन के Gyre का नाम है टर्टल। साउथ पैसिफिक का है Hadal gyre, Heyerdahl, Heyerdahl, H E Y Heyerdahl gyre. तो ये पांच सब ट्रॉपिकल जायर्स हमारे मौजूद हैं। क्लियर? तो ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है Gyre का। पांच नंबर के लायक हम लोग तैयार कर लेंगे कि अगर लेफ्ट राइट थोड़ा क्वेश्चन आता है कमीशन का तो हम डील कर जाएंगे उसको। क्लियर? देखिए अब एक कॉन्सेप्ट है Gyre के अंदर इकमैन स्पाइरल। ये कॉन्सेप्ट आपने कभी सुना होगा या कहीं ये टर्मिनोलॉजी को पढ़ लोगे तो घबराओ ना, इसलिए मैं बता रहा हूँ। इस पर पांच नंबर का सवाल आना कठिन है। ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, जैसे कोरियोलिस फोर्स एक कॉन्सेप्ट है। इकमैन स्पाइरल कहता है, एक एक स्टोरी है कि आर्टिक ओशन के अंदर बर्फ होती सारी, वहाँ पे एक समुद्र का जहाज, क्योंकि ओशनोग्राफर क्या करते हैं, ट्रेवल करते रहते हैं। जब ये ओशन करंट्स की स्टडी करते हैं तो ये वाइड ट्रेवल करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं पैटर्न्स को, फिनोमिनास को। तो एक शिप नॉर्थ अटलांटिक ओशन में फंस गया बर्फ के बीच में। उन्होंने देखा कि जिस दिशा में हवा चल रही है ना, शिप उस दिशा में नहीं चल रहा, वो हवा के 45 डिग्री के एंगल पे चल रहा है। तो उसने देखा ये कैसा वियर्ड फिनोमिना है, जिस दिशा में हवा चल रही उसी दिशा में तो शिप जाना चाहिए। तो उसने रियलाइज किया शिप की जो मूवमेंट है वो हवा की वजह से नहीं है, शिप की जो मूवमेंट, जैसे हवा चली उन्हें लगा कि शिप इसी दिशा में जाना चाहिए, शिप तो बहुत भारी है, हवा उसको नहीं हिला सकती, शिप को अगर कोई मूव करेगा तो वो वाटर मूव करेगा। तो उन्होंने देखा इस हवा की मूवमेंट से वाटर मूव किया और उस वाटर के साथ शिप मूव किया। तो इन्होंने देखा अगर हवा, आप देखोगे अगर हवा इस दिशा में है तो शिप इस दिशा में जा रहा है। तो मीन्स उन्होंने देखा एक पैटर्न है, जो वाटर है वो जनरली 45 डिग्री के एंगल पे चलता है हवा से। उन्होंने कहा ये क्यों हुआ, जिस दिशा में वाटर, हवा चली उसी दिशा में तो वाटर चलना चाहिए। तो उन्होंने आइडेंटिफाई किया एक फिनोमिना है, एकमैन ने इसको स्टडी किया था, एकमैन फिनोमिना नाम रखा गया। उन्होंने देखा जब हवा चलती है तो वो कोशिश तो करती है सरफेस वाटर को अपने साथ ले जाने की, ले जा नहीं पाती। सरफेस वाटर को नीचे वाला वाटर मूव करने से रोकता है फ्रिक्शन के कारण। नीचे वाले वाटर को अगर ऊपर वाला वाटर मूव करवाने की कोशिश करता है तो उसके नीचे वाला वाटर रोकता है। तो ऐसे ही जब मल्टीपल लेयर्स धीरे धीरे हवा के साथ चलना शुरू होती है एज अ करंट, मैंने आपको बताया ना ओशन करंट, देखो हवा के चलने से वेव भी चलती है, हवा के चलने से करंट्स भी चलते हैं, ये दोनों फिनोमिना है। वेव सरफेस का फिनोमिना है, पूरा वाटर अगर मूव, क्योंकि वेव में there is no actual movement of water, there is a transverse, there is a transport of only energy. लेकिन in case of ocean current, when ocean currents are being driven by the winds, तो उस केस में आप देखोगे there is a actual movement of water. Since there is a actual movement of water, we could see जिस दिशा में हवा चलती है उस दिशा में ओशन करंट्स नहीं चलते हैं, एक एंगल पे चलते हैं। इसीलिए जब आपको याद है हम कहते हैं कि ट्रेड विंड्स चलती कैसे, ऐसे, लेकिन अगर नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट चलता है ऐसे, क्यों 45 का एंगल बनता है कि ट्रेड विंड अगर ऐसे चल रही है तो वो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट को ऐसे ले जाएँगे। अगर वेस्टर्लीज ऐसे चल रही हैं तो उन्हीं के एंगल की वजह से गल्फ स्ट्रीम ऐसे चल रही है। तो मीन्स कि ये जो विंड्स सर्कुलेशन सिस्टम है ये वाटर को एक सर्टेन एंगल पे मोड़ता है। इस कॉन्सेप्ट का नाम है एकमैन कॉन्सेप्ट। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पेपर में नहीं आएगा, लेकिन आपकी वोकेबलरी का पार्ट होना चाहिए, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि Gyre आए, एकमैन करंट आए, आप वर्ड लिखो एकमैन, तो ये वर्ड को यूज करने से आपको ज्यादा मार्क्स मिलेंगे कि इस तरह की शब्दावली ऑप्शनल की शब्दावली जो मैं कहता हूँ ज्योग्राफिकल कीवर्ड आपने एनरिच करने। देखिए इस डायग्राम के अंदर ये विंड चली सरफेस करंट विंड से 45 डिग्री, क्योंकि उसके नीचे वाला 45, सारे उसके 45 पे होते हैं, तो मींस जो ऊपर वाली लेयर है वो हमेशा नीचे वाली लेयर के 45 डिग्री पे ही चलती है। तो इसकी वजह से जो टोटल सरफेस जो वाटर का मूवमेंट है, देखो एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर, ऐसे दसों लेयर है। ये जो पूरा मूवमेंट ऑफ वाटर है that will be at the angle of 45 degree with respect to the direction of wind. Simple fact, ठीक। तो आप देखोगे इसीलिए इक्वेटोरियल करंट जो है वो एक डिफरेंट एंगल पे होते हैं as compare to trade wind की अगर आप एंगल्स को देखो। क्लियर है? देखो ये, ये जो डायग्राम है ये एकमैन स्पाइरल का डायग्राम। डन जी। चलिए थर्ड कॉन्सेप्ट हमने पढ़ना है Sea level Changes, कि समंदर के पानी के लेवल में बदलाव आते रहते हैं। बदलाव दो कारण से आते हैं, आप कॉन्सेप्चुअली समझो। अगर लैंड का ही लेवल ऊपर नीचे हो जाए, ऐसा भी हो सकता है कि जमीन थोड़ी सी ऊपर को उठ गई तो पानी अपने आप आपको कंपैरेटिवली नीचे लगेगा, जमीन नीचे लग गई तो पानी अंदर आ जाएगा। ऐसा कब होता है? एक टर्म आता है आइसोस्टेसी, ये हम जियोमॉर्फोलॉजी में पढ़ेंगे। आइसोस्टेसी का मतलब होता है समय समय पर जमीन अपनी एडजस्टमेंट करती रहे। एग्जाम्पल, आइसोस्टेसी में ऐसा हुआ कि वर्ल्ड में आपको पता ही कि आई जिसका नाम था प्लिस्टोसीन आइस एज। इस प्लिस्टोसीन आइस एज में आपने देखा पूरी दुनिया में बर्फ जम गई, क्योंकि पूरी दुनिया में बर्फ चल गई, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल डिस्टर्ब हो गई, तो मींस पूरे लैंड के ऊपर ग्लेशियर्स जम गए। अब बर्फ का वजन है, क्योंकि पहले लैंड पे कुछ नहीं था, अब उस पर इतने बिलियंस ऑफ टन्स की बर्फ रख दी, तो मींस लैंड जो है आपको पता ही है, जियोमॉर्फोलॉजी बेसिक पढ़ लिया आपने जीएस के अंदर, आपको पता है हमारी जो क्रस्ट है ये ये जो क्रस्ट है ये एथेनॉस्फेयर के ऊपर फ्लोट कर रहा है। अगर आप ज्यादा वजन रखोगे, एथेनॉस्फेयर तो सेमी लिक्विड है, अगर आप ज्यादा वजन रखोगे तो पूरा क्रस्ट थोड़ा सा नीचे की तरफ सबसाइड कर जाता है। तो अगर वो सबसाइड करेगा तो मीन्स थोड़ा सा अर्थ दब गई है because of the weight of water. तो जब जब प्लिस्टोसीन आइस एज आएगी आपकी जमीन दब जाएगी नीचे, और जब ये प्लिस्टोसीन आइस एज जाएगी तो आपकी जमीन वापस आएगी, ये अपने को रिस्टोर करेगी अपने बैलेंस को, क्योंकि वजन की वजह से दबी थी ना। सिंपल एग्जांपल है, आप बकेट के अंदर एक ऐसे ऑब्जेक्ट को डुबाने की कोशिश करो जो डूबना नहीं चाहता, लेकिन जैसे ही आप उसके ऊपर से फोर्स हटाओगे वो बाउंस बैक करेगा। तो जब प्लिस्टोसीन आइस एज आई थी अर्थ का क्रस्ट धंस गया था नीचे, आज वो रिबाउंड कर रहा है। तो हमने कहा ऐसा कहीं देखने को मिला भी है? हमने कहा हाँ जी मिला है, यूरोप के अंदर ये फिनोमिना देखने को मिल रहा है। यूरोप में क्यों मिल रहा है, इंडिया में क्यों नहीं? क्योंकि मैंने बताया था जब भी आइस एज आई थी तो आइस एज मेजरली फिनोमिना कहाँ का था? ट्रॉपिक्स का तो था ही नहीं। ट्रॉपिक्स में तो हमेशा गर्मी होती है, क्योंकि हमेशा गर्मी होती है इसलिए तो ट्रॉपिक्स में कभी ज्यादा बर्फ नहीं जमी। बर्फ कहाँ जमी? बर्फ जमी है हमारे टेम्परेट लैटिट्यूड में। फ्रिजिड में तो आज भी बर्फ है, यहाँ और यहाँ तो आज भी बर्फ है। इसके अलावा जो ये वाले पोर्शन है, ये वाले पोर्शन है, यहाँ पे बर्फ ज़्यादा जमी थी, क्योंकि यहाँ पे अब साउथ में तो रिबाउंड का फीचर है नहीं, क्योंकि साउथ में जो टेम्परेट लैटिट्यूड है वहाँ तो है ही पानी, वहाँ पे तो लैंड है ही नहीं, तो वहाँ तो नीचे कुछ नहीं धंसना था। धंसना कहाँ पे था? नदर्न साइड पे। तो नदर्न साइड पे अगर आप देखोगे ये वाला जो पोर्शन है, यहीं पे तो यूएसए है, यहीं पे तो रशिया है, यहीं तो यूरोप है। तो ये जो सारा पोर्शन है ये पहले दब गया था आज से लाखों साल पहले, आज वापस आ रहा है। तो जो ये वापस आ रहा है इसी को बोला जाता है rebound theory, means isostastic rebound. Isostastic concept और समझेंगे और क्लैरिटी आएगी, अभी बस समझ लो मोटा मोटा। तो मींस अब ये जमीन ऊपर की तरफ आ गई। अब ये इसका एग्जांपल क्या है कि आइस एज में यहाँ पे सबसे ज्यादा ग्लेशियर्स थे। अगर आप, मैंने आपको पहले भी बताया था यूएसए और कनाडा के बॉर्डर पे आपने देखा ना ग्रेट लेक रीजन है, वो लेक्स क्यों बनी, क्यों लेक सुपीरियर वर्ल्ड की लार्जेस्ट लेक क्यों बनी है, या लेक बैकल या फिनलैंड में एक हजार से ज्यादा लेक क्यों बनी, या ओनेगा लेक देखो, या है ना यूरोप की जो बड़ी लेक है वो फिनलैंड और रशिया के पास में ही है, साइबेरिया के पास में, क्योंकि कनाडा की जो लेक विनीपेग है, लेक बियर लेक है, ठीक है, ये लेक्स कैसे बनी है इतनी बड़ी बड़ी लेक्स? ये लेक्स इसलिए बनी है ग्लेशियर्स यहाँ पे जब डिप्लीट हो गए, गर्मी बढ़ गई, ग्लेशियर्स पिघल गए, इसलिए ये लेक्स क्रिएट हो गई है। तो मीन्स अब जमीन वापस अपनी शेप ले ली, तो इसकी वजह से भी Sea level Changes आते हैं। Sea level Changes के अपने अलग आउटकम है। जैसे Sea level Changes से क्या होगा, लेट सपोज एक इंडिया का एग्जांपल से आपको समझ आएगा। ये गंगा नदी है, ये ब्रह्मपुत्र नदी है, ये समुद्र में गिर रही है, ठीक है। अब समुद्र में क्यों गिर रही है? एक स्लोप है, समुद्र देखो नदी ऐसे जा रही है, समुद्र यहाँ तक है। अब मान लो पानी समुद्र का बढ़ गया, पानी बढ़ गया, तो मीन्स समुद्र का पानी इनलैंड आने लगेगा, तो मीन्स वो नदी के बहाव को रोकेगा, वो पीछे को धकेलेगा नदी को। उससे क्या होगा, धीरे धीरे नदी का लेवल बढ़ जाएगा। मान लो आप शिमला में रहते हो, या let suppose not Shimla, let's take example of UP. आप यूपी के एक शहर में रहते हो इलाहाबाद, वहाँ से गंगा होके निकल के जाके बंगाल में गिर जाती है। लेकिन वहाँ से अब समझो कि समुद्र का लेवल बढ़ गया तो गंगा के फ्लो को रोकेगा। अब गंगा का पानी उत्तराखंड से निकल के बंगाल में जो जा रहा है वो उतनी तेजी से नहीं जा पा रहा, वो क्या होगा, एक्युमुलेट होना शुरू होगा। तो धीरे धीरे इलाहाबाद है ना, ये जो सारे सिटीज हैं जो गंगा के कोस्ट पे हैं, वहाँ पे वाटर लेवल इंक्रीज होगा, क्योंकि जो पानी पहले समुद्रों में इजीली गिर रहा था अब उसको रोका जा रहा है, तो लेवल इंक्रीज होगा। सिंपल फंडा, एक जगह से पानी आ रहा, पानी को रोक दो। हम रिजर्वायर कैसे बनाए हिमाचल में कि पानी आ रहा था, नदियाँ थी, नदियों को रोक के डैम बनाए, रोका तो एक एक दो दो तीन तीन साल तक रोक के रखा, डैम का लेवल बढ़ता गया। तो यही केस होगा अगर सी लेवल राइज होगा। आप देखो ग्लोबल वार्मिंग में क्या होगा, सी लेवल राइज होगा, ग्लेशियर पिघल के जमीन समुद्र में चले जाएंगे, सी लेवल राइज होगा तो मींस जो कि रिवर के आसपास वाले एरिया ना वहां पर भी इनंडेशन हो जाएगी, क्योंकि रिवर का चैनल रुक जाएगा, क्योंकि सी लेवल अंदर घुस चुका होगा। तो ये भी इन फ्यूचर की प्रॉब्लम्स है। तो सी लेवल राइज इसलिए पढ़ाना जरूरी है क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है। तो मींस जिस तेजी से रिवर पहले चला करती थे वो तेजी घट जाएगी। क्यों? उसका रास्ता ब्लॉक हो गया। अब रास्ता ब्लॉक हो गया, जिस तेजी से हिमालयाज पहले टूट रहे थे, इरोड हो रहे थे, वो तेजी घट जाएगी, उतनी तेजी से नहीं टूटेंगे। क्लियर है फंडा? ये होता है सी लेवल चेंजेस के डिफरेंसेस। दूसरा केस, सी लेवल गिर गया, समुद्र का लेवल गिर गया, जैसे हमने कोरल्स में देखा था, तो क्या होगा, कोरल्स नीचे तक बनने लग जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो लैंड को क्या होगा, लेट सपोज ये लैंड मास है, पहले यहां तक पानी था तो यहाँ पे कोरल्स फॉर्मेशन होते थे, ये था ए वन लेवल। आज पानी ए टू तक है तो कोरल्स यहाँ बनने लगेंगे, यहाँ का कोरल मर जाएगा क्योंकि इसको पानी चाहिए जीने के लिए, वहां पे पानी रहा नहीं। तो सी लेवल चेंजेस से कोरल्स की अलग अलग जगह पे जो है कोरल्स फॉर्म होंगे। दूसरी बात, नदी पहले ऐसे गिरती थी, तो नदी के लिए अगर नदी को यहाँ गिरना होगा तो नदी की वेलोसिटी स्लोप चेंज हो गया ना। अभी नदी आके समुंदर के साथ ऐसे टकरा रही है, अब समुंदर यहां तक चला गया, अब नदी यूं चल गई, तो मींस नदी की वेलोसिटी बढ़ जाएगी। तो जब जब सी लेवल लिख लो, जब जब सी लेवल डिक्रीज होगा तो इरोजनल एक्टिविटी ऑफ रिवर बढ़ जाएगी, रिवर तेज चलेंगी। जब जब सी लेवल इंक्रीज होगा तो रिवर का माउथ रुक जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, तो रिवर स्लो चलेगी। तो उससे क्या होगा, जो प्लेन्स इलाके हैं वहां पे फ्लडिंग होगी और हिमालयाज की इरोजन स्लो हो जाती है। तो सी लेवल चेंजेस देखो है ये क्लाइमेटोलॉजी का टॉपिक क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है, लेकिन इसका जियोमॉर्फोलॉजी पे भी इंपैक्ट है, इसका ओशनोग्राफी पे भी इंपैक्ट है। इसीलिए कोई भी टॉपिक हम शुरू में तो आइसोलेटेड पढ़ते हैं for the sake of studies, फिर जब हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है हम सब चीजों को रिलेट करना शुरू करते हैं। तो सी लेवल चेंजेस इसलिए इंपॉर्टेंट है पढ़ाना, क्लियर, क्योंकि ये फ्यूचर के क्वेश्चन है। डन है जी। तो सी लेवल समझ गए। अब सी लेवल एक मैंने केस लिया था कि सी लेवल दो कारणों से हो सकता है, कि लैंड ऊपर हो गया, लैंड नीचे हो गया। दूसरा कारण क्लाइमेट चेंज है, जो अभी मैं एग्जांपल दे रहा था। क्लाइमेट चेंज का मतलब क्या है कि अगर बर्फ जम गई, सी लेवल गिर गया, लिख लो कि if there will be ice age, sea level गिर जाएगा। क्यों? क्योंकि सारा वाटर लॉक हो जाएगा ग्लेशियर की फॉर्मेट में। अगर आइस पिघल गई, जो आजकल चल रहा है global warming, sea level will increase, तो उसके इंपैक्ट आपको पता ही चल गए। तो सी लेवल दो कारणों से बढ़ता है, एक तो क्लाइमेट चेंज की वजह से, दूसरा कारण क्लाइमेट चेंज की वजह से समझ आ गया सी लेवल, आपका आइसोस्टेसी की वजह से समझ आ गया सी लेवल। तीसरा कारण है सी लेवल चेंजेस का, अगर देखो या तो पानी बढ़ गया समुद्र में, अगर मान लो ये देखिए ये ओशन का फ्लोर है, ये ओशन के फ्लोर में पानी रखा हुआ है, ठीक है, मान लो ten litre hundred litre water था ओशन के अंदर, वाटर आज भी उतना है, मान लो ओशन का फ्लोर जो है वो बड़ा हो गया, अब वाटर जो 100 लीटर रखा था वो जिस हाइट पे था, मान लो 10 मीटर हाइट पे था, आज वो 7 मीटर हाइट पे हो गया, क्योंकि 100 की जगह 200 जो है वॉल्यूम हो चुका है वाटर। फिर से समझिए, जैसे अटलांटिक ओशन का एग्जांपल की तरह मैं समझाता हूँ। अटलांटिक ओशन आपको पता है ओवर अ टाइम बड़ा हो रहा है, स्प्रेड आउट हो रहा है, क्योंकि मिड अटलांटिक रिज बन रही है, दोनों तरफ से अटलांटिक ओशन एक्सपेंड हो रहा है। आज से लाखों साल बाद अटलांटिक ओशन बड़ा हो जाएगा, जो आज इतना है वो इतना हो जाएगा, पानी तो उतना ही है ना उसके अंदर, मीन्स धीरे धीरे वाटर का लेवल गिर जाएगा, क्योंकि volume of the ocean has increased. Since the volume of the ocean has increased, the water level will decrease. Vice versa, when the volume of water, uh, ocean will decrease, the level of water will increase. तो इस तरह से भी Sea level Changes हो सकता है on the basis of volume of ocean. Clear है फंडा? देखिए अब इसी से अब, अब, अ, लेमैन भाषा में कॉन्सेप्ट समझ आ गया। अब टेक्निकल वोकेबलरी के साथ Sea level Changes के दो कारण होते हैं। एक कारण है यूस्टेटिक, एक है आइसोस्टेटिक। आइसोस्टेटिक मींस लैंड से रिलेटेड है, आइसोस्टेसी के कॉन्सेप्ट से, लैंड बाउंस बैक किया या लैंड दब गया। क्लियर? तो दूसरा है यूस्टेटिक, वाटर लेवल चेंजेस हो गए because of कि increase in volume, uh, increase in water availability और नॉट। तो दो कारण है सी लेवल के, या तो पानी ही बढ़ गया यूस्टेटिक, या तो फिर लैंड ऊपर नीचे हो गया, ये दो कारण होते हैं। तो आइसोस्टेसिस समझ आ गया कि लैंड रिबाउंड कर गया या लैंड दब गया है। तो प्लिस्टोसीन आइस एज में लैंड दब जाएगा, पोस्ट प्लिस्टोसीन जैसे आजकल के जो टाइम है जब प-, बर्फ पिघल गई है तो लैंड ऊपर की तरफ बाउंस बैक कर रहा है, रिबाउंड थ्योरी जिसको बोला जाता है। क्लियर? इसी में देखिए आइसोस्टेसिक में जब जब आइसोस्टेसी होगा, ये रहा ना सी लेवल, कि पहले आइस शीट से जो लैंड दब गया था, ग्लेशियर्स के कारण जो लैंड दब गया था, आज वो ऊपर की दिशा में जा रहा है। ये एग्जाम्पल दिखा रहा है। तो इसको बोला जाता है ग्लोबल आइसोस्टेटिक एडजस्टमेंट, कि अब लैंड जो है दोबारा से नीचे बैठने लगे, क्योंकि लैंड बैठ रहे हैं तो वाटर अंदर तक एनक्रोच कर जाएगा। ये देखिए ये ग्लेशियर जो इतना बड़ा था आज इतना सा ग्लेशियर है, तो उससे क्या होगा, सी लेवल चेंज हो गया, ऊपर तक पानी आ गया लैंड, क्यों लैंड बैठ गया है, पानी अंदर तक आएगा। ये देखने को कहाँ मिल रहा है, ये डेनमार्क में हमें देखने को मिल रहा है, ये नीदरलैंड में। नीदरलैंड के अंदर क्या है कि पानी अंदर को एनक्रोच कर रहा है, क्योंकि Netherland is a coastal nation, तो वहाँ धीरे धीरे पानी अंदर को एनक्रोच कर रहा है। तो हमने देखा सी लेवल तो चेंज नहीं हुआ था, पानी का लेवल तो नहीं बढ़ा, ये इसलिए हो रहा है क्योंकि नीदरलैंड जो है वापस ऊपर की तरफ बढ़ा है, सॉरी नीदरलैंड में जमीन जो है बाहर निकल रही थी। ठीक, तो ये एक चेंज हमें को देखने को मिल रहा है। क्लियर है? ये देखिए ये, ये वाला आइसोस्टेसिक जो है ग्लोबल आइसोस्टेटिक एडजस्टमेंट है कि पहले जो जमीन दब गई थी आज जमीन बाहर आ रही है, ये जमीन बाहर आ रही है, तो उसकी वजह से ग्लोबल आइसोस्टेटिक एडजस्टमेंट की वजह से सी लेवल लगातार चेंज हो रहा है। क्लियर है?
ये आपके नोट्स में डायग्राम ऑलरेडी दिए हुए हैं। दूसरा है यूस्टेटिक। यूस्टेटिक क्या है कि आइस वाटर लेवल ही बदल रहा है। वाटर लेवल दो कारण से बदल सकता है कि या तो आपका क्लाइमेट चेंज हो गया, change in the volume of water in ocean basin, क्यों? क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो गया, क्लाइमेट चेंज, उसकी वजह से पानी बढ़ रहा है या घट रहा है। दूसरी बात है कि वॉल्यूम ही चेंज हो गया ओशन का, तो वॉल्यूम लगातार चेंज होता रहता है कि जैसे आज हम बोलते हैं कि ऑलमोस्ट 71% हमारे पास वाटर है ज़मीन के ऊपर और 29% लैंड है। अब मान लो, और लैंड पहले 29% नहीं था, लैंड कम था, तो क्योंकि लैंड कम था पानी ज़्यादा था, इसलिए जैसे एग्जाम्पल इसका कैसे लेते हैं, एक ऐसा टाइम था जब आसाम जो है पूरा पानी के नीचे था, इसलिए, और आपको पता है जब हमने पेट्रोलियम पढ़ा है तो हमने देखा कि पेट्रोलियम बनता ही ज़मीन के नीचे है क्योंकि मरीन ऑर्गेनिज्म चाहिए, क्योंकि वो पेट्रोलियम ज़मीन के नीचे बन, मरीन ऑर्गेनिज्म से बनता है। राजस्थान में भी पेट्रोलियम अब मिलने लग गया, बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में, ऐसे ही आसाम में पेट्रोलियम मिल रहा है। तो इसका मतलब ये कभी पानी के नीचे थे। ये पानी के नीचे क्यों थे? क्योंकि हमें पता है कि लैंड आज 29% है, ये लैंड कभी 10% भी था और 90% ज़मीन में पानी था। तो मीन्स धीरे धीरे लैंड एरिया इंक्रीज हुआ है, कॉन्टिनेंट्स का साइज बढ़ा है। तो किसकी कॉस्ट पे बढ़ेगा? ओशन की कॉस्ट, क्योंकि टोटल जमीन तो धरती तो उतनी है, या तो उस पर लैंड होगा या वाटर होगा। जब लैंड बढ़ेगा तो पानी घटेगा, क्योंकि पानी घट रहा है तो धीरे धीरे हम देखते हैं कि over a period of time आपके नए एरियाज पानी से बाहर आ रहे हैं, तो उनके अंदर इसलिए पेट्रोलियम मिल रहा है। ठीक है, तो इस कॉन्सेप्ट को ऐसे भी आप रिलेट कर सकते हैं। डन है जी। तो these were the few concept which was we were supposed to discuss. एक लास्ट कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करेंगे Tides का। अब टाइड के कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझिए। अभी तक हमने Tides को मैंने आपको नोट्स दिया है, उसमें मैंने तीन थियरीज Tides की दी है। एक तो हमने आइजैक न्यूटन की इक्विलिब्रियम थ्योरी देखी है, एक हमने progressive wave theory of Wavell देखी है, एक थर्ड थ्योरी है एच ए हैरिस की स्टेशनरी वेव थ्योरी। ये तीन थियरीज को स्टडी करेंगे। उससे पहले टाइड एज एन कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। तो टाइड आपने पहले जीएस में भी मेरे साथ पढ़ा हुआ है, टाइड एज एन कॉन्सेप्ट को। आपको पता है टाइड को हम कैसे डिफाइन करते हैं? It is a periodic rise and fall of water. Periodic, इसमें जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड है वो है पीरियोडिक। मीन्स ये पीरियोडिसिटी में काम होता है, हर छह घंटे में पानी का राइज और फॉल होगा। Periodic rise and fall, not only rise. Generally हम टाइड को जो है हाई टाइड ही समझते हैं, low tide itself is a tide. तो बार बार पानी का उठना और बैठना is a Tide. ठीक, तो ये हम टाइड को डिफाइन करते हैं। हम इसके कारण बताते हैं। कारण हम दो ही आइडेंटिफाई कर पाते हैं, एक तो gravitational pull of sun and moon, दूसरा है centrifugal force of the earth. तो ये दो कारण की वजह से हम कहते हैं टाइड आती है। तो टाइड का कारण समझ आ गया, टाइड का नेचर समझ आ गया। फिर हमने टाइप्स ऑफ टाइड आपकी एनसीईआरटी में भी लिखी है, सविंद्र में भी पढ़ सकते हैं, ऑन the basis of कि कब कब आती है, कहाँ कहाँ पे आती है, ठीक है, कि फुल मून में कब आती है, न्यू मून में कौन सी आती है। तो एपेहिलियन में कौन सी आती है, पेरिहिलियन में कौन सी आती है। तो ये अरेंजमेंट के बेसिस पे नीप है कि स्प्रिंग है, ये सब कुछ आप समझते हैं और ये जीएस लेवल पे आप पढ़े भी लेंगे। इनकी जो थ्योरीज वाली पार्ट, मैं टाइड में एक आपको सिंपल फंडा दिखाता हूँ। इस कॉन्सेप्ट से आपको न्यूटन की थ्योरी समझ आएगी। इस जीआईएफ को ध्यान से देखिए। अब देखेंगे एक बल्ज है, टाइडल बल्ज है और अर्थ उसके अंदर घूम रही है और टाइडल बल्ज जो है वो मून के रिस्पेक्ट में बना हुआ, जहाँ मून होगा वहीं बल्ज होगा, क्योंकि मून का ग्रेविटेशनल पुल सन के ग्रेविटेशनल पुल से स्ट्रांग है, क्योंकि मून प्रॉक्सिमिटी वाइज नजदीक है हमारे। तो इसी बेस पे पहली थ्योरी हम देखते हैं। जैसे अब टाइड को ना कई बार ये देखो पीरियोडिक राइज एंड फॉल क्यों बोलते हैं, क्योंकि इस तरह से जैसे once I had been to South East Asia, तो वहाँ पे मैंने देखा कि किस तरह से वाटर, जैसे हम क्या है कि मॉर्निंग में घूमने जा रहे हैं, तो क्योंकि हम घूमने जा रहे हैं तो हमने देखा कि समुद्र का पानी जो है पूरा ऊपर रोड तक, जहाँ हम वॉक करते हैं, जैसे यहाँ एक आपके रोड बना रखी है, वॉक कर रहे हैं, यहाँ तक है। अब धीरे धीरे शाम को जब आए तो पानी था ही नहीं, वहाँ पानी पीछे चला गया और पूरा ओशन का फ्लोर ओपन टू वॉक है, लोग उस पर वॉक कर रहे हैं, सैर कर रहे हैं शाम को। फिर हम सुबह आए तो फिर पानी था। ये rise and fall of water है, Tides के साथ पानी चला जाता है, फिर टाइड के साथ पानी वापस आता है। अब ये जा कहाँ रहा है, अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखोगे, देखो अब अब देखो मून की पोजीशन देखो और पानी इसके साथ साथ ट्रेवल करता है, तो these are Tides. पानी मून के साथ साथ, मून की ग्रेविटी के साथ साथ कहीं चला जाएगा। इस कॉन्सेप्ट को समझो। तो न्यूटन ने जब सबसे पहले टाइड को स्टडी किया, क्योंकि न्यूटन ग्रेविटी पे काम कर रहे थे, तो न्यूटन कहते हैं टाइड को कैसे समझाते हैं, वो कहते हैं इक्विलिब्रियम थ्योरी ऑफ मून, वो कहते हैं सन, अर्थ, मून, वाटर सब इक्विलिब्रियम में है। मींस कहता है एक टाइडल बल्ज परमानेंट, वर्ड देखो, tidal bulge is permanent, earth is rotating. वो कहता है पानी परमानेंटली उठ चुका है और धरती उसके नीचे से घूम रही है। तो अगर धरती उसके नीचे से घूम रही है, ये जो बल्ज है, ये बल्ज अलग अलग जगह पे देखने को मिला। जैसे मैं अभी जो है चंडीगढ़ में, लेट सपोज मैं चेन्नई में बैठा हूँ, चेन्नई कोस्टल एरिया, तो ये बल्ज कोस्ट चेन्नई के ऊपर से निकलेगा। ऐसे ही अलग अलग जगह से ये बल्ज अर्थ घूम रही है और बल्ज बना हुआ है, अर्थ के अलग अलग पॉइंट उस बल्ज के नीचे से निकलेंगे। ये इसकी थ्योरी थी, बहुत ज़्यादा एरोनस थी उस टाइम पे न्यूटन का, क्योंकि स्टैचर बहुत बड़ा था, उसको काउंटर करने वाले, न्यूटन देखो ना किस एरा का है, उसको काउंटर करने वाले साइंटिस्ट बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये लोगों के भी रिसर्च बहुत अच्छी नहीं है। तो अपने एरा में तो एक्सेप्टेड थी, बाद में गालियां पड़ी। वो कह रहे हैं यार क्या बेवकूफ बेवकूफ़ाना बात है कि अगर ये बल्ज के नीचे अर्थ घूम रही है तो टाइड ऐसे तो दिल्ली में भी आ जानी चाहिए, क्योंकि बल्ज तो परमानेंट है। तो परमानेंट जब अर्थ घूमी, जब दिल्ली का नंबर आया इस टाइड के नीचे से निकलने का, दिल्ली के ऊपर टाइड आना आ जानी चाहिए। कह रहे हैं ये थ्योरी तब ट्रू होती जब पूरी धरती में केवल पानी होता, लैंड नहीं होता। तो this theory could be true if there is only water not land.
लेकिन जब कहते हैं जब ओनली वाटर होता तो टाइड महसूस ही नहीं होती। टाइड कम महसूस हो रही है, पानी वाले को टाइड लग रही है ना, जो ओपन समुद्र में उसको तो टाइड फील ही नहीं होगी। ओपन समुद्र is like four kilometre deep, वहाँ पे एक मीटर पानी दो मीटर पानी उठ भी गया तो ओपन सी वाले को क्या महसूस होगा? तो tide is a feature of land and water. इसका महसूस होना, आभास होना और डिफरेंस होना ये तब होगा जब जमीन होगी। जब केवल पानी पानी है तो वहाँ टाइड का कोई महसूस होगा ही नहीं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे इस टाइप यहाँ पे टाइड आपको महसूस होगी क्योंकि आप लैंड पे रहते हो, आपको दिख रहा है पानी आ रहा है ज्यादा। अब ये वाला डायग्राम देखो, जो समुंदर में रह रहा है उसके लिए पानी उठे या थोड़ा नीचे बैठे उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ना टाइड से। तो मीन्स न्यूटन की थ्योरी का सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि एक तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग दुनिया में हर जगह टाइड आ जानी चाहिए थी, क्योंकि बल्ज तो परमानेंट है, अर्थ उसके नीचे रोटेट हो रही है, ठीक। दूसरी बात है कि इस तरह से तो पूरे वर्ल्ड में टाइड एक ही अर्थ, आप समझो ना, मून जब जाएगा तो एक पूरे लॉन्गिट्यूड से पास होता जाएगा, जैसे सन पास होता है तो पूरी दुनिया के लॉन्गिट्यूड पे एक ही टाइम पे टाइड आनी चाहिए, ऐसा तो नहीं होता। तो मींस एरोनस थ्योरी थी, गलत थ्योरी थी, तो इसलिए इस थ्योरी का बाद में बहुत क्रिटिसिज्म हुआ। अब for the sake of study हम इसलिए भी पढ़ते हैं कि एक व्यू पॉइंट है, वो गलत है लेकिन it's a view point, clear. दूसरी थ्योरी इसको काउंटर करने के लिए आती है वेवल की थ्योरी। ये भी बहुत लंबे समय तक एक्सेप्टेड थ्योरी रही। वेवल ने एक, एक फिनोमिना को ऑब्जर्व किया, इसने कहा देखो टाइड जो होती है ना ये सदर्न ओशन में, इसने आइडेंटिफाई किया नॉर्थ में लैंड ज्यादा है, साउथ हेमिस्फीयर के अंदर मैंने बताया था कि there is a predominance of water. आप एटलस देखेंगे तो खुद भी महसूस कर सकते हैं। Since there is a predominance of water in the southern hemisphere, तो ये कहता है Tides जो होती हैं सदर्न हेमिस्फीयर में जन्म लेती है because of the gravitational pull of sun and moon. अब ये सदर्न हेमिस्फीयर में जैसे पानी खींचा, ये कहता है पानी ऐसे खींच गया ऊपर को और मून अपनी पोजीशन से निकल गया, पानी ड्रॉप हो गया जोर से, क्योंकि पानी जोर से ड्रॉप हुआ है तो उसके स्पिलिंग होगी, सारी जगह जाएगा, इस स्पिलिंग से वेव राइज होगी। तो सदर्न हेमिस्फीयर में जो फर्स्ट सेट ऑफ वेव है, इसने बोला ये है प्राइमरी Waves. प्राइमरी Waves, ये Waves ट्रेवल करेंगी, ट्रेवल करते करते ये नॉर्थ में जाएँगी, इधर टकरा रही हैं, उधर टकरा रही हैं, हर जगह टकराती हुई जाएँगी। जब ये नदर्न हेमिस्फीयर में मूव कर जाएँगी तो उन्होंने बोला टकराने के कारण ये हो जाएँगी अब सेकेंडरी वेव, सेकेंडरी वेव। तो मींस अब इसकी थ्योरी सिंपल ये बोल के बंद कर दिया। अब देखो अब टाइड क्या है, आज तो आपको टाइड समझ आता है। मान लो ये मून यहाँ पर है अभी, फिर मून अपनी पोजीशन यहाँ कर देगा एक घंटे बाद, फिर यहाँ, क्योंकि 24 घंटे में मून अर्थ का पूरा चक्कर मार लेता है, तो मून हर घंटे में 15 डिग्री के लैटिट्यूड पे घूमेगा। तो मींस अभी हमारा मान लो अर्थ का, इंडिया का आपको पता है स्टैंडर्ड मेरिडियन है 82 डिग्री पे, मान लो मून हमारे इलाहाबाद के ऊपर है, तो इलाहाबाद वाले सारे लॉन्गिट्यूड पे पानी एक साथ खींचा आएगा। तो मींस अभी एट प्रेजेंट जो आप ऑब्जर्व करते हो, आप पूरे लॉन्गिट्यूड पे एक टाइम पे टाइड आती है, पूरे लॉन्गिट्यूड पे, क्योंकि ग्रेविटी वहीं पे काम कर रही है ना।
लेकिन इस थ्योरी के अकॉर्डिंग अगर यहाँ से टाइड शुरू होती है और यहाँ तक ट्रेवल करती है, इसको ट्रेवल करने में तो दस साल लग जाएँगे। आप सोचो ना, एंटार्क्टिका के पास में एक टाइड बनी, उस टाइड ने रशिया तक जाना है और पानी जा रहा है, कोई शिप तो जा नहीं रही हाई वेलोसिटी स्पीड की तरह, तो अगर पानी चलेगा तो कितनी तेज चला जाएगा, दस किलोमीटर बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। उसने ट्रेवल करना है दस हजार किलोमीटर, पंद्रह हजार किलोमीटर का सफर, तो उसको पंद्रह हजार किलोमीटर ट्रेवल करने में दस की स्पीड से भी पंद्रह सौ दिन लग जाएँगे। तो इतने डेज में तो टाइड नहीं पहुंचेगी, दस साल में पहुंचेगी। इसलिए ये थ्योरी को नेग्लेक्ट किया गया। उन्होंने कहा ये गलत है थ्योरी, इस तरह से काम नहीं हो रहा। फाइनली हैरिस ने आइडेंटिफाई किया, कहते हैं बात मेरी सुनो, ये है ग्रेविटेशनल पुल, तो एक ही लैटिट्यूड के ऊपर ऑलमोस्ट एक टाइम पे टाइड आएगी। दूसरी बात उसने कहा tide is not a global phenomena, it is a regional phenomena. दुनिया ने पूछा भाई रीजनल फिनोमिना का क्या मतलब है? कहता है हो सकता है आपको विशाखापट्टनम में टाइड महसूस ही ना हो, लेकिन सेम लॉन्गिट्यूड पे कोई और सिटी हो वहाँ महसूस हो। दुनिया ने पूछा ऐसा क्यों हो रहा है, तो उसने कहा सिंपल फंडा। अब ये डायग्राम इसलिए आपको समझ, ये जीआईएफ आपके लिए मैं इसलिए लाया हूँ, इससे समझ आएगा। देखो यहाँ पे अभी देखो there is a rise in water. वो कहता है अगर कोई समुद्र का फ्लोर बहुत गहरा है वहाँ हाई टाइड और लो टाइड महसूस नहीं होती, लेकिन अगर आप गुजरात को देखोगे, आप गल्फ ऑफ खंबात को देखोगे, इसकी अगर आप अरेंजमेंट देखोगे, यहाँ एक नैरो इनलेट है। क्योंकि यहाँ नैरो इनलेट है तो यहाँ पानी आता और जाता हुआ ज्यादा दिखेगा। क्योंकि यहाँ पानी आता हुआ जाता हुआ ज्यादा दिखेगा, इसलिए यहाँ टाइड का इफेक्ट ज्यादा दिखेगा। तो ये बात कर रहा है टाइड के इफेक्ट पे। कहता है टाइड आती हर जगह है, इफेक्ट अलग अलग दिखते हैं। जैसे बे ऑफ फंडी का हमने एग्जांपल लिया, bay of Fundy itself is a narrow channel. जहाँ नैरो चैनल होगा वहाँ पानी आएगा भी गश इन और गश आउट दोनों बहुत स्पीड से होगा। तो कहता है Tides को ऐसे समझने की जरूरत है। तो it is a regional phenomena, it depend upon the regional arrangement of land and water कि चैनल कितना ब्रॉड है और नैरो है। ओपन सी में टाइड का बहुत फर्क नहीं पड़ता। तो ये इसका कॉन्सेप्ट है which is widely accepted concept. ये कहता है, इसका नाम रखा इसने कहा स्टेशनरी वेव थ्योरी, इसने नाम रखा स्टेशनरी वेव थ्योरी। ये कहता है आप समझिए, एक ये एग्जांपल देता है, कहता है एक ट्रे है, इस ट्रे में पानी है, जैसे अभी मैंने आपको अरेंजमेंट दिखाया कि मून पानी को अपनी तरफ खींच रहा है। तो एक टाइप से आप देखो कि क्या हो रहा है, कहता है एक ट्रे को ना आप ऐसे हिलाओ डुलाओ तो आप पानी क्या होगा, एक बार नीचे एक बार ऊपर एक बार नीचे एक बार ऊपर, इस तरह से पानी मूव करेगा। कहता है ओशन में वाटर भी ऐसा ही है, जहाँ जहाँ पे मून आ रहा है पानी वहाँ जा रहा है, जहाँ जहाँ पे मून आ रहा है पानी वहाँ, तो पानी इस तरफ से ऑसिलेट कर रहा है। तो इसने स्टेशनरी वेव थ्योरी ऑसिलेशन की बात करी, तो इस तरह से कह रहा है कि पानी ऑसिलेट कर रहा है, तो जो बीच वाला पॉइंट है इसको देखा जाए ये थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे इस तरह से जा रहा है।
तो ऑसिलेशन is तो कहता है कि इसलिए रीजनल की वजह से कहीं पे ज़्यादा दिखेगा, कहीं पे कम दिखेगा, इसका इफ़ेक्ट हर जगह पे अलग होगा। हो सकता है सेम लॉन्गिट्यूड में कहीं टाइड दिखे ही ना और कहीं पे बहुत तेज़ी से दिखे। अब जो बे ऑफ़ फंडी के लैटिट्यूड हैं, वो बे ऑफ़ फंडी में लॉन्गिट्यूड जो है, उस पूरे लॉन्गिट्यूड पे हाई टाइड थोड़ी उतनी ज़्यादा हाई हो रही है कि बे ऑफ़ फंडी में पंद्रह मीटर पानी का राइज, पंद्रह मीटर पानी का गिरना, वहाँ तो बहुत ज़्यादा दिख रहा है। क्यों? क्योंकि वहाँ लैंड का अरेंजमेंट ऐसा है, वाटर का अरेंजमेंट ऐसा है। तो इसने रीजनल लेवल पे टाइड को समझाने का प्रयास किया है, इसलिए it is the most accepted theory. आप इसके आराम से नोट्स को पढ़िए, आपको क्लैरिटी ऑफ़ थॉट आएगा, कठिनाई नहीं। क्लियर है? तो these are the three set of theories which has been proposed to to narrate the rationality behind formation of tide and how they are having different different impact over the different places on the earth. तो ये टाइड का कॉन्सेप्ट है। क्लियर? अब नेक्स्ट हमने क्या करना है, टाइड क्लियर है। अब हमारा यहाँ ओशनोग्राफी वाइंड अप होता है। हमने दो चैप्टर कर लिए, क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी। नेक्स्ट चैप्टर जो हम लोग शुरू करेंगे वो है जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी में सबसे फ़र्स्ट टॉपिक जो हम करेंगे वो करेंगे सॉइल। तो सॉइल को मैं आपको अच्छे से पढ़ा दूँगा, आपके नोट्स बनवा दूँगा, निश्चिंत रहना है, हमने सॉइल को ही पकड़ेंगे। क्लियर है? फिर उसके बाद हमने उन एरियाज को जियोमॉर्फोलॉजी के पढ़ना है जो अभी तक अनकन्वेंशनल थे, जो आपने कम पढ़े हैं, पहले उनको उठा लेंगे, फिर कन्वेंशनल वाली साइड पे चले जाएँगे। जियोमॉर्फोलॉजी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर साल जैसे ओशनोग्राफी से जनरली एक ही सवाल आता है बीस नंबर का, जियोमॉर्फोलॉजी से बीस नंबर का तो आता ही है, पाँच नंबर का भी एक सवाल आता है। जैसे मैंने बताया question one is compulsory, question one के चार पार्ट होते हैं, एक जियोमॉर्फ, एक एक क्लाइमेटोलॉजी, इन दो से मोस्टली एक एक सवाल आएगा। तो जियोमॉर्फोलॉजी पच्चीस नंबर का आएगा, ठीक है। तो ये सेफ है, वो क्लाइमेटोलॉजी पच्चीस का आएगा, ये सेफ है। इन दोनों को मिला के ही आपका सौ में से पचास नंबर का पेपर अटेम्प्ट। बाकी फिर हम देखेंगे कि कैसे इसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट होता है कि कैसे ह्यूमन ज्योग्राफी से अटेम्प्ट को बनाए, क्योंकि जो दो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट ह्यूमन ज्योग्राफी से ही, जो कंपलसरी क्वेश्चन है पेपर वन के, वो ह्यूमन ज्योग्राफी से ही ड्राफ्ट होता है। क्लियर है? तो इस तरह से हम अपने पेपर को बैलेंस आउट करेंगे। डन है? तो नेक्स्ट क्लास हम जियोमॉर्फोलॉजी की करेंगे, देखेंगे कैसे प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस आए, क्या प्रपोज सिलेबस है, हमने कैसे कवर करना है। उसमें एक टॉपिक है जैसे जो सॉइल है ना, वो वाला टॉपिक इकोनॉमिक ज्योग्राफी का है, हम यहीं पे कर रहे हैं। क्या धीरे धीरे हम देखेंगे, आप एनवायरमेंट वाला टॉपिक आपने ऑलमोस्ट खत्म कर लिया, डिग्रेडेशन आपने एनवायरमेंट के अलग अलग एस्पेक्ट में पढ़ लिया है, उसमें जब हम फॉरेस्ट रिसोर्स करेंगे तो फॉरेस्ट डिग्रेडेशन करेंगे, तो उसमें दो ही टॉपिक हम कवर करेंगे, एक पॉसिबिलिज्म एंड एनवायरमेंटलिज्म जो अप्लाइड पार्ट है एनवायरमेंट के, और दूसरा पार्ट करेंगे मैन एज अ इकोसिस्टम का एक topic, sorry conservation of biodiversity का एक टॉपिक दे रखा है, उसको करेंगे। क्लियर? तो यही टॉपिक हम करेंगे चैप्टर फोर से, फिर we will move towards the human geography part. ठीक, तो जियोमॉर्फोलॉजी में मेरे ख्याल में सात आठ चैप्टर हैं जो पर्याप्त रहेंगे। ऑलराइट, चलिए, thanks a lot.